दोस्तों हाल ही में रिलीज हुई अनुभव सिन्हा द्वारा डायरेक्ट की गई फिल्म Thappad, जहां पर हमको नजर आई थी तापसी पन्नू। यहां पर दोस्तों बहुत ही घटिया किस्म की कोशिश की अनुभव सिन्हा ने सिर्फ डाइवोर्स को प्रमोट करने की और सूडो फेमिनिस्ट जो उनकी सोच है उसे प्रमोट करने की। दोस्तों कई सारे बड़े-बड़े movie reviewers, film critics like नहा धो के रिव्यू करने वाले अंकल जी से लेके और भी कई सारे बड़े-बड़े कंपेनियन वाले और ट्विंट चुंट वाले, सब लोगों ने मिलाकर इस फिल्म को बहुत ही जी भर के सपोर्ट किया, बहुत ही जी भर के तारीफ की। जिन लोगों को तानाजी the unsung warrior पसंद नहीं आ रही थी उन लोगों को इस फिल्म में बहुत ही बेहतरीन चीज़ें मिल गई। जिन लोगों को तानाजी the unsung warrior में कॉमेडी और रोमांस की कमी लग रही थी उन लोगों को इस फिल्म में एक भी गलती नहीं दिखाई दी। लेकिन दोस्तों ये जो फिल्म है Thappad, ये एक एवरेज सी फिल्म है। यहाँ पर बस अनुभव सिन्हा ने डाइवोर्स को और सूडो फेमिनिज्म को प्रमोट करने की कोशिश की है। दोस्तों आप लोगों में से कई लोगों को ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा बुरा महसूस हो रहा होगा, क्योंकि कई लोगों ने बड़े-बड़े मूवी क्रिटिक्स और मूवी रिव्यूअर्स के रिव्यूज़ देखे होंगे और आप लोग ये सोच रहे होंगे कि भैया वो लोग इतने बड़े-बड़े क्रिटिक्स हैं तो उन लोगों की बुराई कर रहा है, तो उन लोगों के बारे में कैसे बोल सकता है, तुझको क्या पता सिनेमा के बारे में। तो दोस्तों ऐसे और भी कई सारे मूवी रिव्यूअर्स हैं जिन लोगों ने इस Thappad फिल्म का पोल खोल कर रख दिया और साबित किया कि ये जो फिल्म है एक नंबर की वाहियात है। जहां पर दोस्तों अगर मैं बात करूं सिर्फ सिनेमा के बारे में, इसके प्रोपेगेंडा एजेंडा को अगर हटा के सिर्फ सिनेमा के बारे में अगर मैं बात करूं तो दोस्तों Thappad फिल्म एक एवरेज सी ही फिल्म है। यहाँ पर जो स्क्रीन प्ले है वो भी कई जगह पर बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है, रिपीटेड सीन्स हमको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तापसी पन्नू का काम बहुत ही एवरेज है, जहाँ पर बहुत सारे फिल्म क्रिटिक ये तारीफ कर रहे हैं कि तापसी पन्नू का अभी तक का सबसे बेस्ट काम है। ऐसी कोई बात नहीं है, तापसी पन्नू का बहुत ही एवरेज काम है और तापसी पन्नू एक एवरेज एक्टर है, वो एक ओवर रेटेड एक्टर है। पता नहीं क्यों लोग उनकी इतनी ज़्यादा तारीफ करते हैं। कंगना रनावत से कई घोंचू लोग उनका कंपैरिजन करते हैं, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। कहाँ कंगना रनावत और कहाँ पे तापसी पन्नू, सिर्फ बाल घुंघरालू हो जाने से कोई कंगना रनावत नहीं बन जाता। तो दोस्तों कुल मिला जुला कर अब मैं बात करने वाला हूं आप लोगों के साथ फिल्म Thappad की पूरी कहानी के बारे में। यहाँ पर दोस्तों छह महिलाओं की कहानियां हमको दिखाई गई और दोस्तों मैं आप लोगों के सामने पूरी तरीके से इन कहानियों के बारे में डिस्कस करूंगा, साथ ही साथ ये भी बताने की कोशिश करूंगा कि क्यों ये कहानियां बहुत ही ज़्यादा वाहियात हैं, सच्चाई के साथ इसका दूर दूर तक कोई भी रिश्ता नाता नहीं है। दोस्तों सच्चाई और रियलिटी की बात मैं यहाँ पर इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि दोस्तों कई सारे बड़े-बड़े मूवी रिव्यूअर्स, फिल्म क्रिटिक्स ने यहाँ पर यहाँ तक भी बोल डाला कि ये जो फिल्म है Thappad, ये पूरी तरीके से समाज का आईना है, यहाँ पर सच दिखाया जा रहा है, यहाँ पर बहुत ही भयंकर सच्चाई दिखाई गई है, बहुत ही ज़्यादा रियल ये फिल्म है। तो दोस्तों ऐसी कोई बात नहीं है, इस फिल्म की जो कहानी है उसमें लॉजिक भी नहीं है, ये फिल्म बहुत ही ज़्यादा फालतू और वाहियात फिल्म है। ये मैं आप लोगों के सामने साबित करके रख दूंगा अभी अपने इस वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक आप जरूर देखिएगा। यहाँ पर दोस्तों मैं इस वीडियो को शुरू करने से पहले दो चीज़ें आप लोगों के सामने बात कर देना चाहता हूँ और ये दो चीज़ों के बारे में आप लोग भी जानते होंगे, लेकिन ये दो चीज़, ये दो पॉइंट्स क्लियर होने चाहिए। सबसे पहले दोस्तों फेमिनिज्म, ये जो शब्द है बहुत ही भारी भरकम शब्द है जिसको आजकल बहुत ही ज़्यादा प्रयोग उपयोग में लाया जा रहा है। और दोस्तों इसका अर्थ, इसका मतलब आप लोग गूगल पे जाकर खोज लीजिए, देख लीजिए, पता कर लीजिए कि फेमिनिज्म का मतलब आखिर में होता क्या है। The belief that women should have the same rights and opportunities as man, समान अधिकार एवं अवसर प्राप्त होने चाहिए।
महिलाओं को। तो जो ये सोच रखता है उसको आप फेमिनिस्ट कह सकते हैं कि औरतों को, महिलाओं को समान अवसर और अधिकार प्राप्त होने चाहिए। लेकिन दोस्तों इसके बाद आते हैं कुछ फेक फेमिनिस्ट और कुछ हरामखोर लोग जिनको सूडो फेमिनिस्ट कहा जाता है, जो खुद को फेमिनिस्ट बोलते हैं लेकिन फेमिनिज्म के मुद्दों से दूर होकर सिर्फ पुरुषों को गलत ठहराना, पुरुषों के प्रति नफरत घृणा की भावना रखते हैं। इनका मकसद बस एक ही होता है कि कुछ भी करके बस मर्दों के बारे में गलत चीज़ें ही हम सामने रखेंगे, मर्दों को बुरा दिखाएंगे और ये दिखाने की कोशिश करेंगे कि मर्द हमेशा गलत होते हैं, मर्द बहुत ही ज़्यादा खराब होते हैं। तो दोस्तों इन सूडो फेमिनिस्ट का ही ये काम है कि ये लोग Thappad फिल्म को प्रमोट कर रहे हैं, ये लोग Thappad फिल्म की जम के तारीफ कर रहे हैं। तो दोस्तों कुल मिला जुला कर अब मैं शुरू करने वाला हूँ Thappad फिल्म की कहानी और आपके साथ बात करूंगा कि किस किस कहानी में क्या क्या दिक्कत है, क्या क्या गलतियां हैं। दोस्तों यहाँ पर Thappad फिल्म में हमें छः महिलाओं के बारे में बताया गया। जैसा कि दोस्तों आप सभी ने इस फिल्म का ट्रेलर देखा होगा और आप सभी जानते होंगे कि यहाँ पर हमें अमृता जो किरदार प्ले किया है तापसी पन्नू ने, उसकी मेन स्टोरी चलती है, लेकिन साइड साइड में और भी कुछ कुछ कहानियां हमको दिखाई जाती हैं। तो दोस्तों मेन स्टोरी यहाँ पर अमृता की है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अमृता की नौकरानी सुनीता की कहानी है, फिर उसके बाद अमृता की लॉयर, महिला लॉयर की कहानी है, उसके बाद अमृता की माँ की कहानी है, अमृता की सास की कहानी है और उसके बाद छठवीं कहानी अमृता के पड़ोसी दिया मिर्जा की कहानी है। दोस्तों पहली कहानी जो अमृता की है, जहां पर हमको ये दिखाया गया कि अमृता, अमृता की सास और अमृता का पति, ये तीनों एक घर में रहते हैं। ये अमृता का ससुराल है। अमृता एक फुल टाइम हाउसवाइफ है और अमृता अपने पति को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है, उसका हर काम में हेल्प करती है। सवेरे चाय बनाने से लेके रात के हर काम तक वो अमृता पूरी तरीके से अपने पति को सपोर्ट करती है, उसका ख्याल रखती है, बहुत ज़्यादा केयर करती है। मतलब कि अपनी पूरी जो लाइफ है उसने अपने पति के नाम कर दिया है। और उसका पति बहुत ज़्यादा एम्बिशियस है, अपने काम को लेके बहुत ज़्यादा सीरियस है, एक कंपनी में काम करता है और जल्द ही इसका प्रमोशन होने वाला है। ये लोग लंदन जाने वाले हैं। अभी तक प्रमोशन हुआ नहीं है, ऐसा खबर है कि प्रमोशन होने वाला है और ये लोग लंदन जाने वाले हैं। और इन लोगों ने पूरे अपने रिलेटिव्स, परिवार में हर जगह पर ये ढिंडोरा पीट दिया है कि हम लोग लंदन जाने वाले हैं, हम लोग लंदन जाने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ ऐसी परिस्थिति बन जाती है, कुछ ऐसे सिचुएशन बन जाते हैं कि जिस दिन ये खबर आने वाली होती है कि अमृता के पति को प्रमोशन मिलने वाला है, उस दिन ऐसा होता है कि किसी और को प्रमोशन मिल जाता है और अमृता के पति का पत्ता कट जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर ये मौका होता है एक पार्टी का, शाम का वक्त होता है जहाँ पर अमृता के घर पे ही ये पार्टी ऑर्गेनाइज की गई होती है। यहाँ पर अमृता के पति के ऑफिस में काम करने वाले कुछ लोग आए होते हैं, अमृता के सारे रिलेटिव्स आए होते हैं, पूरे परिवार वाले। तो दोस्तों यहाँ पर जब अमृता के पति को ये पता चलता है कि अब उसका प्रमोशन नहीं होने वाला, उसकी पोस्ट किसी और को दे दी गई है, अब वो लंदन नहीं जाने वाला है, तो दोस्तों अमृता का पति काफ़ी ज़्यादा गुस्से में रहता है, काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड रहता है, नशे में भी रहता है, दुखी भी रहता है। तो इसी माहौल में पार्टी के बीचों बीच वो अपने कॉलीग्स और बॉस के साथ बातचीत करने लगता है, बहस होने लगती है, तू तू मैं मैं होने लगती है और साथ ही साथ हाथापाई भी शुरू हो जाती है। और उसी समय तापसी पन्नू मतलब कि अमृता आके अपने पति को रोकने की कोशिश कर रही होती है उसके हाथ को, तो ऐसी वो नशे में, गुस्से में और जो भी उसकी हालत है उसी में पलट के एक Thappad मार देता है अमृता को। और इसी के बाद फिल्म पूरी तरीके से एक बोरिंग सड़ेली फिल्म में कन्वर्ट हो जाती है। दोस्तों यहाँ पर होता यह है कि सिर्फ एक Thappad पड़ता है और अमृता पूरी तरीके से इस जिद पे अड़ जाती है कि मुझको अब डाइवोर्स चाहिए, मेरे साथ बहुत ही गलत हुआ, मेरे आत्मसम्मान पे चोट पहुंची, ये मैं माफ़ नहीं कर सकती। इस तरह की दोस्तों यहाँ पर चीज़ें होने लगती हैं। लेकिन दोस्तों अगर थोड़ा सा अच्छे से इस चीज़ को अगर देखा जाए, इस सीन को अगर देखा जाए, यहाँ पर दोस्तों अमृता के पति ने इंटेंशनली जाके उसको चांटा नहीं मारा है कि गया अमृता को ऐसे पकड़ा, हाँ, ऐसे चांटा नहीं मारा है। यहाँ पर अमृता के पति ने एक अलग ही सिचुएशन में चांटा मारा है। ये चांटा इसलिए नहीं मारा गया है कि एक औरत को उसको उसकी औकात दिखाई जाए, ये चांटा इसलिए नहीं मारा गया है कि वो अमृता के ऊपर गुस्सा था, ये चांटा मार के वो अमृता को कुछ साबित नहीं करना चाहता था, ये चांटा सिर्फ एक गलती से ही मारा गया है। That's why दोस्तों इस चांटे का समाधान किया जा सकता था, इस चांटे को इग्नोर किया जा सकता था। मतलब इग्नोर मतलब इस चांटे के चलते अमृता कुछ दिन नाराज़ हो सकती थी, फिर उसके बाद उसका पति उसको सॉरी बोलता, मनाता, जो भी फैमिली मेम्बर्स हैं वो भी अमृता के पति को समझाते कि तुमने गलत किया, तुमको ऐसा नहीं करना चाहिए, मनाते समझाते, तो सब कुछ ये ठीक हो सकता था, इसका सॉल्यूशन मिल सकता था, यहाँ पर डाइवोर्स की ज़रूरत नहीं थी। तो दोस्तों इस केस में अनुभव सिन्हा ने हमको डाइवोर्स दिखाया, सिर्फ एक Thappad के लिए डाइवोर्स दिखाया, ऐसी कोई भी चीज़ नहीं दिखाई गई कि इससे पहले भी अमृता का पति उसको मारता था या अमृता की सास उसको परेशान करती थी। इससे पहले यही दिखाया गया कि अमृता एक फुल टाइम हाउस वाइफ है जो कि खुद से अपने फैमिली में सास की इज्जत करती है, रेस्पेक्ट करती है, प्यार करती है अपने पति से, पति भी प्यार करता है, मतलब हर चीज़ बेहतरीन दिखाई गई, सिर्फ एक Thappad जो कि गलती से मार दिया उसने, इंटेंशनली नहीं मारा था, इसके लिए डाइवोर्स ये बहुत ही गलत चीज़ है। That's why मैं इस कहानी को पूरी तरीके से वाहियात कहानी बोलता हूँ।
अभी और सुनिए।
उसके बाद दोस्तों दूसरी कहानी जो अमृता की नौकरानी सुनीता की है, ये कहानी डिसेंट है, अच्छी है, लेकिन ये कहानी में जो अनुभव सिन्हा ने किया वो बहुत ही गलत किया। यहाँ पर दोस्तों सुनीता का पति उसको बार बार बेइज्जत करता है, अपमानित करता है, बार बार उसको Thappad मारते रहता है। फिल्म में दो तीन बार ऐसा दिखाया गया है कि यहाँ पर सुनीता का पति उसको बार बार Thappad मार रहा है और सुनीता भी बहुत ही बुरी तरीके से ये सब सह रही होती है। लेकिन दोस्तों फिल्म के क्लाइमैक्स में ऐसा दिखाया गया कि सुनीता अपने पति को पलट के एक Thappad मार देती है। और दोस्तों ये सीन दिखाकर अनुभव सिन्हा ने अपने फिल्म के साथ खुद ही मजाक कर दिया, जहां पर उन्होंने अपने फिल्म का टैगलाइन ये रखा था सिर्फ एक Thappad लेकिन नहीं मार सकता, वहां पर उन्होंने खुद एक महिला द्वारा एक मर्द को Thappad मरवाया, जिसका मतलब ये साफ साफ पता चल रहा है कि अनुभव सिन्हा को Thappad से प्रॉब्लम नहीं है, अनुभव सिन्हा को प्रॉब्लम है कि मर्द औरत को Thappad ना मारे। औरत मर्द को Thappad मारे it's okay for Anubhav Sinha, लेकिन मर्द औरत को Thappad मारे ये ओके नहीं है। मैं अनुभव सिन्हा से बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि औरत मर्द को Thappad मारे या मर्द औरत को Thappad मारे, दोनों को डोमेस्टिक वायलेंस में ही गिना जाएगा। और यहाँ पर डाइवोर्स होना चाहिए था, क्योंकि सुनीता बहुत ही ज़्यादा अपमान सह रही थी, उसका पति बिना वजह उसको Thappad पे Thappad Thappad पे Thappad मारे जा रहा है फिल्म भर में। तो यहाँ पर फिल्म के क्लाइमैक्स में सुनीता को डाइवोर्स मिलना चाहिए था, लेकिन इस केस में डाइवोर्स मिलता हुआ ऐसा कुछ भी नहीं दिखाया गया, जबकि इस केस में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत थी। और जिस केस में डाइवोर्स दिखाया गया अमृता के केस में, वहाँ पर काफ़ी आराम के साथ सुलह हो सकती थी, समझौता हो सकता था। तो दोस्तों ये जो कहानी थी सुनीता की, ये थोड़ी सी डिसेंट सी अच्छी सी कहानी थी जहां पर रियली सच में डोमेस्टिक वायलेंस को दिखाया गया, लेकिन इस कहानी के साथ भी अच्छे तरीके से इंसाफ नहीं कर पाए अनुभव सिन्हा। यहाँ पर डाइवोर्स दिखाना चाहिए था, यहाँ पर डाइवोर्स नहीं दिखा पाए। दोस्तों तीसरी कहानी एक महिला लॉयर की है जो कि अमृता का केस हैंडल कर रही है, जो अमृता को डाइवोर्स दिलाने में लगी हुई है, जो अमृता को ये बताने में लगी हुई है कि आप 498 चार्ज कीजिए, 498 से आपको बहुत फ़ायदा होगा वगैरह वगैरह। कई सारी डाइवोर्स की फ़ायदे वाली बातें यहाँ पर अमृता को बताने में लगी हुई हैं एक महिला वकील। और इस महिला वकील को दोस्तों इस तरीके से दिखाया गया है। पहले मैं बता देना चाहता हूँ इस महिला वकील के बारे में क्या-क्या बताया गया। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर ये हमको दिखाया गया कि ये महिला वकील अपने पति से नाखुश है। इसका पति बहुत ही कमीना किस्म का, घटिया किस्म का इंसान है जो कि इसका अपमान करता है, इसको उतना ज़्यादा पसंद वसंद नहीं करता, I think इस टाइप का दिखाया गया है। लेकिन फिर भी ये महिला वकील जो खुद दूसरों का डाइवोर्स करवाती है, ये अपने पति के साथ है। क्यों साथ है मुझको नहीं पता। एक अपर क्लास फैमिली है इन लोगों की, इन लोगों की इस महिला वकील एक अपर क्लास फैमिली से बिलोंग करती है, कई सारे लोगों का केसेस हैंडल करती है। जब ये केसेस को जीतती हैं तो न्यूज़ में इनके बारे में बात होती है, इनको न्यूज़ में भी दिखाया जाता है, मीडिया वाले इनके पीछे पड़े हुए होते हैं, लेकिन ये एक बाइट भी नहीं देती हैं। ये सक्सेसफुल हैं, पावरफुल हैं, पैसे वाली हैं, अपर क्लास घर की हैं, लोगों का डाइवोर्स करवाती हैं, अमृता का केस हैंडल कर रही हैं। अमृता को ये बता रही हैं कि आपको 498 लगा देना चाहिए, इससे ये फ़ायदा होगा, डाइवोर्स से ये फ़ायदा होगा, ये बताने में लगी हुई हैं। और अपने पति से खुश नहीं है, अपने पति से छुप छुप कर एक कम उम्र के लौंडे के साथ घूमती हैं जो कि एक सेफ की नौकरी करता है, उसके साथ ये बहुत ज़्यादा खुशी महसूस करती हैं। सबसे बड़ी बात, ये सबका डाइवोर्स करवाती हैं, महिला वकील हैं, पैसे वाली हैं, सक्सेसफुल हैं, पावरफुल हैं, लेकिन फिर भी इनका पति इनके ऊपर अत्याचार करता है, ज़बरदस्ती इनके साथ संभोग करता है, सेक्स करता है, ज़बरदस्ती इनको मॉलेस्ट करता है, लेकिन फिर भी ये महिला वकील अपने पति से डाइवोर्स नहीं ले रही हैं। और इस कहानी को देखने के बाद मुझे यही महसूस हुआ कि what the fuck is going on here. तो दोस्तों आप लोग खुद ही समझ सकते हो कि इस कहानी को जो भी सुनेगा उसकी दिमाग की दही अपने आप हो ही जाएगी। उसके बाद दोस्तों चौथी कहानी जो कि बहुत ही ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं बताई गई है, ये कहानी है दोस्तों अमृता की माँ की। जब अमृता का झगड़ा हो जाता है, मतलब कि जब Thappad खा लेती है अमृता और उसको महसूस होता है कि मेरे साथ बहुत ही गलत हुआ, तो वो Thappad खाने के बाद आ जाती है अपने घर, अपने माता पिता के पास। और यहाँ पे उसके माता पिता थोड़ा बहुत उसको समझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन दोस्तों बहुत ही ज़्यादा हंसी मुझे तब आ गई जब अमृता की माँ खुद रो धोकर ये कहने में लग जाती है,
मैं भी तो सिंगर बनना चाहती थी, लेकिन मुझे तो आपने सिंगर नहीं बनने दिया, मुझे भी सेक्रीफाइस करनी पड़ी शादी के चलते।
मतलब कि दोस्तों आप लोग खुद समझ सकते हैं कि ऐसा माहौल बन चुका है, बेटी का घर उजड़ने वाला है, बेटी का डाइवोर्स होने वाला है, घर टूटने वाला है। तो यहाँ पर माँ बाप का पूरा ध्यान कहाँ पे रहेगा कि किस तरीके से बेटी को समझाएं या किस तरीके से ये जो भी सिचुएशन बना है इसको नॉर्मल करें, इसको ठीक ठाक करें, सब कुछ ठीक कैसे हो, हर माँ बाप यही सोच रहे होंगे। लेकिन यहाँ पे उल्टा माँ बाप अपने बीच में ही बात कर रहे हैं। माँ ये कह रही है कि मैं भी सिंगर बनना चाहती थी, मुझे सिंगर नहीं बनने दिया। बाप कर रहा है कि हमने तुमको कब रोका। मतलब कि दोस्तों कुल मिला जुला कर यहाँ पर सिर्फ यही दिखाने की कोशिश की गई है, चाहे साठ साल हो, चाहे पच्चीस साल हो, चाहे बीस साल हो, चाहे चालीस साल हो, हर जगह हर रिलेशनशिप में, शादी में सिर्फ मर्दों की ही गलती होती है। मर्दों के चलते ही महिलाएं आज खुश नहीं हैं कि मर्द कितने ख़राब होते हैं, मर्द बहुत ख़राब होते हैं, मर्द बहुत वाहियात होते हैं, मर्दों को सिर्फ अपने बारे में पड़ी होती है, मर्द और किसी के बारे में नहीं सोचते। पुरुषों से नफरत कराने वाली ये फिल्म Thappad है। दैट्स वाई सूडो फेमिनिस्ट लोगों ने इस फिल्म का जम के तारीफ किया है। तो दोस्तों इस तरीके से यहाँ पर जो जो कहानियाँ हमको दिखाई गई, जैसे कि अमृता की माँ की भी जो कहानी दिखाई गई, और साथ ही साथ दोस्तों अमृता की जो सास है उसको भी दोस्तों ऐसा ही दिखाया गया कि वो भी अपने पति से अलग रहती है। क्यों अलग रहती है पता नहीं, लेकिन अलग रहती है। मतलब कि यहाँ पर दोस्तों एक डायलॉग ये भी है कि प्यार के लिए शादी की ज़रूरत नहीं होती, जो अमृता की लॉयर कहती हैं। दैट्स वाई ये फिल्म बहुत ही ज़्यादा शादी के खिलाफ है और ये फिल्म डाइवोर्स को प्रमोट करती है, ये फिल्म सूडो फेमिनिज्म को प्रमोट करती है। दैट्स वाई मैंने सोचा कि ये वीडियो बनाऊं जहां पर मैं बात करूं आप लोगों के साथ इस फिल्म Thappad की कहानी के बारे में। और दोस्तों दिया मिर्जा यहाँ पर बनी हुई हैं पड़ोसी तापसी पन्नू की, अमृता की, जिनकी कहानी सुनने लायक भी नहीं है, जानने लायक भी नहीं है। तो दोस्तों कुल मिला जुलाकर Thappad जो फिल्म है ये पूरी तरीके से मर्दों के खिलाफ नफरत फैलाने के लिए बनाई गई और यहाँ पर फेक फेमिनिस्ट लोगों ने ही इस फिल्म को सपोर्ट किया, इस फिल्म की तारीफ की। और यहाँ पर दोस्तों वुमेन एम्पावरमेंट या यहाँ पर फेमिनिज्म ऐसी कोई चीज़ नहीं है, यहाँ पर इक्वालिटी की बात ही नहीं हो रही है। यहाँ पर दोस्तों मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर ऐसा सीन दिखाया गया होता कि यहाँ पर मान लीजिए जो पार्टी हो रही है जहाँ पर Thappad पड़ता है अमृता को, अगर इस तरह दिखाया गया होता कि अमृता का पति यहाँ पर खड़ा है, अमृता के बॉस हो या कॉलीग्स जो है यहाँ पर खड़े हैं और अमृता अपने पति के बगल में खड़ी हुई है और यहाँ पर अमृता का पति काफ़ी ज़्यादा बहस झगड़ा कर रहा है और अमृता उसे समझाने की कोशिश कर रही है, और अगर अमृता का पति ऐसे पलट के अमृता को देख के एक Thappad मारता तब ये फिल्म की कहानी थोड़ी बहुत जायज़ हो सकती थी। लेकिन यहाँ पर दोस्तों अमृता के पति ने जो Thappad अमृता को मारा है वो काफ़ी ज़्यादा ऐसा ही महसूस होता है कि नशे में, गलती में, गुस्से में, दुखी में मारा, लेकिन वो गुस्सा अमृता पे नहीं था। वो अमृता को जानबूझकर Thappad नहीं मारना चाहता था और वो अमृता को सिर्फ ये बताने के लिए उसने Thappad नहीं मारा कि तुम एक औरत हो, अपने औकात में रहो, ऐसा बताने के लिए उसने Thappad नहीं मारा है। दैट्स वाई दोस्तों ये फिल्म की कहानी बहुत ज़्यादा वाहियात है। इस फिल्म का रिश्ता कोसों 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 दूर सच्चाई के साथ एकदम से नहीं है। और जो भी बड़े-बड़े फिल्म क्रिटिक, मूवी रिव्यूअर्स इस फिल्म की तारीफ कर रहे हैं और ये बोल रहे हैं कि इस फिल्म में हमको सच्चाई का आईना क्या-क्या दिखा दिया गया, समाज का आईना दिखा दिया गया, ऐसी कोई बात नहीं है, या तो वो लोग सूडो फेमिनिस्ट हैं या तो उन लोगों की फटी हुई है सूडो फेमिनिस्ट लोगों से, क्योंकि जानते हैं कि एक ऐसी फिल्म अगर आ रही है जहां पर महिलाओं का दुख दर्द तकलीफ दिखाया जाएगा, अगर वो फिल्म की आप तारीफ नहीं करोगे तो आपको सूडो फेमिनिस्ट लोग नहीं छोड़ेंगे। That's why कई मूवी क्रिटिक्स, फिल्म रिव्यूअर्स इस फिल्म की तारीफ कर रहे हैं। तो दोस्तों सबकी अपनी अपनी दुकान है यूट्यूब पर, जिसको तारीफ करना है तारीफ करने दो, जिसको तारीफ नहीं करना है मत करने दो। मेरी जो भावना थी, मेरी जो प्रतिक्रिया थी, मैंने उसको इस वीडियो के जरिए आपके सामने रख दी। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कर देगा, अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक भी करने का, कमेंट में अपना राय बताने का कि तुम्हारा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, मैंने जो बताया सही है गलत है क्या है, बताओ बताओ बताओ। तो दोस्तों मैं चलता हूँ, फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
कि साला हिंदुस्तान में जब तक सनीमा है लोग चूतिया बनते रहेंगे।